आइए सुनते हैं पाठ Stri Shiksha के विरोधी कुतर्कों का खंडन। इसके लेखक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। पृष्ठ संख्या 103 से 113। महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1864 में ग्राम दौलतपुर, जिला रायबरेली, उत्तर प्रदेश में हुआ। परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने के कारण स्कूली शिक्षा पूरी कर उन्होंने रेलवे में नौकरी कर ली। बाद में इस नौकरी से इस्तीफा देकर सन 1903 में प्रसिद्ध Hindi मासिक पत्रिका सरस्वती का संपादन शुरू किया और सन 1920 तक उसके संपादन से जुड़े रहे। सन 1938 में उनका देहांत हो गया। महावीर प्रसाद द्विवेदी केवल एक व्यक्ति नहीं थे, वे एक संस्था थे जिससे परिचित होना Hindi साहित्य के गौरवशाली अध्याय से परिचित होना है। वे Hindi के पहले व्यवस्थित संपादक, भाषा वैज्ञानिक, इतिहासकार, पुरातत्ववेत्ता, अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री, वैज्ञानिक चिंतन एवं लेखन के स्थापक, समालोचक और अनुवादक थे। उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं रसज्ञ रंजन, साहित्य सीकर, साहित्य संदर्भ, अद्भुत आलाप, यह निबंध संग्रह है। संपत्ति शास्त्र उनकी अर्थशास्त्र से संबंधित पुस्तक है। महिला मोद महिला उपयोगी पुस्तक है। तो आध्यात्मिकी दर्शन की द्विवेदी काव्यमाला में उनकी कविताएँ हैं। उनका संपूर्ण साहित्य महावीर प्रसाद द्विवेदी रचनावली के पंद्रह खंडों में प्रकाशित है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में समझा जाता रहा है कि उन्होंने Hindi गद्य की भाषा का परिष्कार किया और लेखकों की सुविधा के लिए व्याकरण और वर्तनी के नियम स्थिर किए। कविता की भाषा के रूप में भी ब्रज भाषा के बदले खड़ी बोली को प्रतिष्ठित किया। युग निर्माता महावीर प्रसाद द्विवेदी ने स्वाधीनता की चेतना विकसित करने के लिए स्वदेशी चिंतन को व्यापक बनाया। उन्होंने सरस्वती के माध्यम से पत्रकारिता का श्रेष्ठ स्वरूप सामने रखा। Hindi में पहली बार समालोचना को स्थापित करने का श्रेय भी उनको जाता है। उन्होंने भारतीय पुरातत्व एवं इतिहास पर खोज परक कार्य किए। कुल मिलाकर उनके कार्यों का मूल्यांकन व्यापक Hindi नवजागरण के संदर्भ में ही संभव है। विद्वता एवं भोग्यता के साथ सरसता उनके लेखन की प्रमुख विशेषता है। उनके लेखन में व्यंग्य की छटा देखते ही बनती है। आज हमारे समाज में लड़कियाँ शिक्षा पाने और कार्यक्षेत्र में क्षमता दर्शाने में लड़कों से बिल्कुल भी पीछे नहीं हैं, किंतु यहाँ तक पहुँचने के लिए अनेक स्त्री पुरुषों ने लंबा संघर्ष किया। नवजागरण काल के चिंतकों ने मात्र Stri Shiksha ही नहीं बल्कि समाज में जनतांत्रिक एवं वैज्ञानिक चेतना के संपूर्ण विकास के लिए अलग जगाया।
द्विवेदी जी का यह लेख उन सभी पुरातन पंथी विचारों से लोहा लेता है जो Stri Shiksha को व्यर्थ अथवा समाज के विघटन का कारण मानते थे। इस लेख की दूसरी विशेषता यह है कि इसमें परंपरा को ज्यों का त्यों नहीं स्वीकारा गया है, बल्कि विवेक से फैसला लेकर ग्रहण करने योग्य को लेने की बात की गई है और परंपरा का जो हिस्सा सड़ गल चुका है उसे रूढ़ी मानकर छोड़ देने की। यह विवेकपूर्ण दृष्टि संपूर्ण नवजागरण काल की विशेषता है। आज इस निबंध का अनेक दृष्टियों से ऐतिहासिक महत्व है। यह लेख पहली बार सितंबर 1914 की सरस्वती में पढ़े लिखों का पांडित्य शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। बाद में द्विवेदी जी ने इसे महिला मोद पुस्तक में शामिल करते समय इसका शीर्षक Stri Shiksha के विरोधी कुतर्कों का खंडन रख दिया था। इस निबंध की भाषा और वर्तनी को हमने संशोधित करने का प्रयास नहीं किया है। Stri Shiksha के विरोधी कुतर्कों का खंडन। बड़े शोक की बात है, आजकल भी ऐसे लोग विद्यमान हैं और लोग भी ऐसे वैसे नहीं, सुशिक्षित लोग, ऐसे लोग जिन्होंने बड़े बड़े स्कूलों और शायद कॉलेजों में भी शिक्षा पाई है, जो धर्मशास्त्र और संस्कृत के ग्रंथ साहित्य से परिचय रखते हैं और जिनका पेशा कुशिक्षितों को शिक्षित करना, कुमार्ग कर्मियों को सुमार्ग कर्मी बनाना और अधार्मिक को अधर्म तत्व समझाना। जिनकी दलीलें सुन लीजिए। एक, पुराने संस्कृत कवियों के नाटकों में कुलीन स्त्रियों से अपढ़ों की भाषा में बातें कराई गई हैं। इससे प्रमाणित है कि इस देश में स्त्रियों को पढ़ाने की चालना थी। होती तो इतिहास पुराणों में उनको पढ़ाने की नियमबद्ध प्रणाली जरूर लिखी होती। दो, स्त्रियों को पढ़ाने में अनर्थ होते हैं। शकुंतला इतना कम पढ़ी थी कि गंवारों की भाषा में मुश्किल से एक छोटा से श्लोक वो लिख सकी थी। इस पर भी उसकी इस इतनी कम शिक्षा ने भी अनर्थ कर डाला। शकुंतला ने जो कटु वाक्य दुष्यंत को कहे वो इस पढ़ाई का ही दुष्परिणाम था। तीन, जिस भाषा में शकुंतला ने श्लोक रचना रची थी वह अपढ़ों की भाषा थी। अतएव नागरिकों की भाषा की बात तो दूर रही, अपढ़ गंवारों की भी भाषा पढ़ाना स्त्रियों को बर्बाद करना है। इस तरह की दलीलों का सबसे अधिक प्रभावशाली उत्तर उपेक्षा ही है। तथापि हम दो चार बातें लिख देते हैं। नाटकों में स्त्रियों का प्राकृत बोलना उनके अपढ़ होने का प्रमाण नहीं। अधिक से अधिक इतना ही कहा जा सकता है कि वे संस्कृत ना बोल सकती थीं। संस्कृत ना बोल सकना ना अपढ़ होने का सबूत है, ना गंवार होने का। अच्छा तो उत्तर रामचरित में ऋषियों की वेदांतवादिनी पत्नियां कौन सी भाषा बोलती थीं? उनकी संस्कृत क्या कोई गंवारी संस्कृत थी? भवभूति और कालिदास आदि के नाटक जिस जमाने के हैं, उस जमाने में शिक्षितों का समस्त समुदाय संस्कृत ही बोलता था। इसका प्रमाण पहले कोई दे ले, तब प्राकृतिक बोलने वाली स्त्रियों को अपढ़ बताने का प्रयास करे। इसका क्या सबूत है कि उस जमाने में बोलचाल की भाषा प्राकृत ना थी? सबूत तो प्राकृत के चलन के ही मिलते हैं। प्राकृत यदि उस समय की प्रचलित भाषा ना होती तो बौद्धों तथा जैनों के हजारों ग्रंथ उसमें क्यों लिखे जाते और भगवान शाक्य मुनि तथा उनके चेले प्राकृत ही में क्यों धर्मोपदेश देते?
बौद्धों के त्रिपिटक ग्रंथ की रचना प्राकृत में किए जाने का एकमात्र कारण यही है कि उस जमाने में प्राकृत ही सर्वसाधारण की भाषा थी। अतएव प्राकृत बोलना और लिखना अपढ़ और अशिक्षित होने का चिन्ह नहीं। जिन पंडितों ने गाथा सप्तशती, सेतुबंध महाकाव्य और कुमार पाल चरित आदि ग्रंथ प्राकृत में बनाए हैं, वे यदि अपढ़ और गंवार थे तो Hindi के प्रसिद्ध से भी प्रसिद्ध अखबार का संपादक इस जमाने में अपढ़ और गंवार कहा जा सकता है, क्योंकि वह अपने जमाने की प्रचलित भाषा में अखबार लिखता है। Hindi, बांग्ला आदि भाषाएँ आजकल की प्राकृत हैं। शौरसेनी, मागधी, महाराष्ट्री और पाली आदि भाषाएँ उस जमाने की थीं। प्राकृत पढ़कर भी उस जमाने में लोग उसी तरह सभ्य, शिक्षित और पंडित हो सकते थे जिस तरह की Hindi, बांग्ला, मराठी आदि भाषाएँ पढ़कर इस जमाने में हम हो सकते हैं। फिर प्राकृत बोलना अपढ़ होने का सबूत है, ये बात कैसे मानी जा सकती है? जिस समय आचार्यों ने नाट्य शास्त्र संबंधी नियम बनाए थे, उस समय सर्वसाधारण की भाषा संस्कृत न थी। चुने हुए लोग ही संस्कृत बोलते या बोल सकते थे। इसी से उन्होंने उनकी भाषा संस्कृत और दूसरे लोगों तथा स्त्रियों की भाषा प्राकृत रखने का नियम कर दिया। पुराने जमाने में स्त्रियों के लिए कोई विश्वविद्यालय न था। फिर नियमबद्ध प्रणाली का उल्लेख आदि पुराणों में न मिले तो क्या आश्चर्य, और उल्लेख उसका कहीं रहा हो पर नष्ट हो गया हो तो। पुराणादि में विमानों और जहाजों पर की गई यात्राओं के हवाले देखकर उनका अस्तित्व तो हम बड़े गर्व से स्वीकार करते हैं, परंतु पुराने ग्रंथों में अनेक प्रगल्भ पंडितों के नामोल्लेख देखकर भी कुछ लोग भारत की तत्कालीन स्त्रियों को मूर्ख, अपढ़ और गंवार बताते हैं। इस तर्क शास्त्रज्ञ को इस न्यायशीलता की बलिहारी। वेदों को प्रायः सभी हिंदू ईश्वर कृत मानते हैं। सो ईश्वर तो वेद मंत्रों की रचना अथवा उनका दर्शन विश्ववरा आदि स्त्रियों से करावे और हम उन्हें ककहरा पढ़ाना भी पाप समझें। शीला और विज्जा आदि कौन थीं? वे स्त्री थीं या नहीं? बड़े बड़े पुरुष कवियों से आदृत हुई या नहीं? शांगधर पद्धति में उनकी कविता के नमूने हैं या नहीं? बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के अंतर्गत थेरी गाथा में जिन सैकड़ों स्त्रियों की पद्य रचना उद्भूत है, वे क्या अपढ़ थीं? जिस भारत में कुमारिकाओं को चित्र बनाने, नाचने, गाने, बजाने, फूल चुनने, हार ग्रंथने, पैर मलने तक की कला सीखने की आज्ञा थी, उनको लिखने पढ़ने की आज्ञा न थी। कौन विज्ञ ऐसी बात मुख से निकालेगा और कोई निकाले भी तो मानेगा कौन? अत्रि की पत्नी पत्नी धर्म पर व्याख्यान देते समय घंटों पांडित्य प्रकट करे। गार्गी बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा दे। मंडन मिश्र की सहधर्मचारिणी शंकराचार्य के छक्के छुड़ा दे। गजब, इससे अधिक भयंकर बात और क्या हो सकेगी? यह सब पापी पढ़ने का अपराध है। न वे पढ़ती, न वे पूजनीय पुरुषों का मुकाबला करती। ये सारा दुराचार स्त्रियों को पढ़ाने ही का कुफल है। समझे, स्त्रियों के लिए पढ़ना कालकूट और पुरुषों के लिए पीयूष का घूंट।
ऐसे ही दलीलों और दृष्टांतों के आधार पर कुछ लोग स्त्रियों को अपढ़ रखकर भारतवर्ष का गौरव बढ़ाना चाहते हैं। मान लीजिए कि पुराने जमाने में भारत की एक भी स्त्री पढ़ी लिखी न थी, न सही, उस समय स्त्रियों को पढ़ाने की जरूरत न समझी गई होगी, पर अब तो है, अतएव पढ़ाना चाहिए। हमने सैकड़ों पुराने नियमों, आदेशों और प्रणालियों को तोड़ दिया है या नहीं? तो चलिए स्त्रियों को अपढ़ रखने की इस पुरानी चाल को भी तोड़ दें। हमारी प्रार्थना तो यह है कि Stri Shiksha के विपक्षियों को क्षण भर के लिए भी इस कल्पना को अपने मन में स्थान न देना चाहिए कि पुराने जमाने में यहाँ की सारी स्त्रियां अपढ़ थीं अथवा उन्हें पढ़ने की आज्ञा न थी। जो लोग पुराणों में पढ़ी लिखी स्त्रियों के हवाले मांगते हैं, उन्हें श्रीमद् भागवत दशम स्कंद के उत्तरार्ध का तिरपनवा अध्याय पढ़ना चाहिए। उसमें रुक्मणी हरण की कथा है। रुक्मणी ने जो एक लंबा चौड़ा पत्र एकांत में लिखकर एक ब्राह्मण के हाथ श्री कृष्ण को भेजा था, वह तो प्राकृत में था। उसमें प्राकृत में होने का उल्लेख भागवत में तो नहीं। उसमें रुक्मणी ने जो पांडित्य दिखाया है वह उसके अपढ़ और अल्पज्ञ होने अथवा गंवारपन का सूचक नहीं। पुराने ढंग के पक्के सनातन धर्मावलंबियों की दृष्टि में तो नाटकों की अपेक्षा भागवत का महत्व बहुत ही अधिक होना चाहिए। इस दशा में यदि उनमें कोई यह कहे कि सभी प्राक्कालीन स्त्रियां अनपढ़ थीं, तो उसकी बात पर विश्वास करने की जरूरत नहीं। भागवत की बात यदि पुराणकार या कवि कल्पना मानी जाए तो नाटकों की बात उससे भी गई बीती समझनी चाहिए। स्त्रियों का किया हुआ अनर्थ यदि पढ़ाने का ही परिणाम है तो पुरुषों का किया हुआ अनर्थ भी उनकी विद्या और शिक्षा का ही परिणाम समझना चाहिए। बम के गोले फेंकना, नर हत्या करना, डाके डालना, चोरियां करना, घूस लेना, ये सब यदि पढ़ने लिखने का ही परिणाम हो तो सारे कॉलेज, स्कूल और पाठशालाएं बंद हो जानी चाहिए। परंतु विक्षिप्तों, बात विदितों और गृहग्रस्तों के सिवा ऐसी दलीलें पेश करने वाले बहुत ही कम मिलेंगे। शकुंतला के दुष्यंत को कटु वाक्य कहकर कौन सी अस्वाभाविकता दिखाई? क्या वह यह कहती कि आर्यपुत्र शाबाश, बड़ा अच्छा काम किया जो मेरे साथ गंधर्व विवाह करके मुकर गए। नीति, न्याय, सदाचार और धर्म की आप प्रत्यक्ष मूर्ति हैं। पत्नी पर घोर से घोर अत्याचार करके जो इससे ऐसी आशा रखते हैं, वे मनुष्य स्वभाव का किंचित भी ज्ञान नहीं रखते। सीता से अधिक साध्वी स्त्री नहीं सुनी गई। जिस कवि ने शकुंतला नाटक में अपमानित हुई शकुंतला से दुष्यंत के विषय में दुर्वाक्य कहाया है, उसी ने परित्यक्त होने पर सीता से रामचंद्र के विषय में क्या कहा है, सुनिए। वाचस्यत्वामत्वचनात् स राजा वन्यो विशुद्धामति यत्स्य भक्षम माम लोकवाद श्रवणा दहासी श्रुतस्य तंत्व्य सदृशम कुलस्य। लक्ष्मण, जरा उस राजा से कह देना कि मैंने तो तुम्हारी आंख के सामने ही आग में कूदकर अपनी विशुद्धता साबित कर दी थी। तिस पर भी लोगों के मुख से निकला मिथ्यावाद सुनकर ही तुमने मुझे छोड़ दिया। क्या यह बात तुम्हारे कुल के अनुरूप है अथवा क्या यह तुम्हारी विद्वता या महत्ता को शोभा देने वाली है? सीता का यह संदेश कटु नहीं तो क्या मीठा है? राजा मात्र कहकर उनके पास अपना संदेशा भेजा। यह उक्ति न किसी गंवार स्त्री की, किंतु महाब्रह्मज्ञानी राजा जनक की लड़की और मनवादी महर्षियों के धर्मशास्त्रों का ज्ञान रखने वाली रानी की। नृपस्य वर्णाश्रम पालनम यत स एव धर्मो मनुना प्रणीतः। सीता की धर्म शास्त्रज्ञता का यह प्रमाण वही आगे चलकर कुछ ही दूर पर कवि ने दिया है। सीता परित्याग के कारण वाल्मीकि के समान शांत, नीतिज्ञ और क्षमाशील तपस्वी तक ने अस्तेव्य मनोरमा भरत्याग में कहकर रामचंद्र पर क्रोध प्रकट किया है। अतएव शकुंतला की तरह अपने परित्याग को अन्याय समझने वाली सीता का रामचंद्र के विषय में कटुवाक्य कहना सर्वथा स्वाभाविक है। पीठ, ना यह पढ़ने लिखने का परिणाम है, ना गंवारपन का, ना अकुलीनता का। पढ़ने लिखने में स्वयं कोई बात ऐसी नहीं जिससे अनर्थ हो सके। अनर्थ का बीज उसमें हरगिज नहीं। अनर्थ पुरुषों से भी होते हैं, अपढ़ों और पढ़े लिखों दोनों से। अनर्थ, दुराचार और पापाचार के कारण और ही होते हैं और वे व्यक्ति विशेष का चाल चलन देखकर जाने भी जा सकते हैं। अतएव स्त्रियों को अवश्य पढ़ाना चाहिए। जो लोग ये कहते हैं कि पुराने जमाने में यहाँ स्त्रियां ना पढ़ती थीं अथवा उन्हें पढ़ने की मुमानियत थी, वे या तो इतिहास से अनभिज्ञ नहीं रहती या जानबूझकर लोगों को धोखा देते हैं। समाज की दृष्टि में ऐसे लोग दंडनीय हैं, क्योंकि स्त्रियों को निरक्षर रखने का उपदेश देना समाज का अपकार और अपराध करना है, समाज की उन्नति में बाधा डालना है। शिक्षा बहुत व्यापक शब्द है, उसमें सीखने योग्य अनेक विषयों का समावेश हो सकता है। पढ़ना लिखना भी उसी के अंतर्गत है। इस देश की वर्तमान शिक्षा प्रणाली अच्छी नहीं। इस कारण यदि कोई स्त्रियों को पढ़ाना अनर्थकारी समझे तो उसे उस प्रणाली का संशोधन करना या कराना चाहिए। खुद पढ़ने लिखने को दोष न देना चाहिए। लड़कों ही की शिक्षा प्रणाली कौन सी बड़ी अच्छी है? प्रणाली बुरी होने के कारण क्या किसी ने यह राय दी है कि सारे स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए जाएं? आप खुशी से लड़कियों और स्त्रियों की शिक्षा की प्रणाली का संशोधन कीजिए। उन्हें क्या पढ़ाना चाहिए, कितना पढ़ाना चाहिए, किस तरह की शिक्षा देना चाहिए और कहां पर देना चाहिए, घर में या स्कूल में, इन सब बातों पर बहस कीजिए, विचार कीजिए, जी में आवे सो कीजिए, पर परमेश्वर के लिए यह न कहिए कि स्वयं पढ़ने लिखने में कोई दोष है, वह अनर्थकर है, वो अभिमान का उत्पादक है।
वह गृह सुख का नाश करने वाला है। ऐसा कहना सोलह आने मिथ्या है। प्रश्न अभ्यास एक। कुछ पुरातन पंथी लोग स्त्रियों की शिक्षा के विरोधी थे। द्विवेदी जी ने क्या क्या तर्क देकर Stri Shiksha का समर्थन किया? दो, स्त्रियों को पढ़ाने से अनर्थ होते हैं। कुतर्कवादियों की इस दलील का खंडन द्विवेदी जी ने कैसे किया है, अपने शब्दों में लिखिए। तीन, द्विवेदी जी ने Stri Shiksha विरोधी कुतर्कों का खंडन करने के लिए व्यंग का सहारा लिया है। जैसे, यह सब पापी पढ़ने का अपराध है, ना वे पढ़ती ना वे पूजनीय पुरुषों का मुकाबला करती। आप ऐसे अन्य अंशों को निबंधों में से छांट कर समझिए और लिखिए। चार, पुराने समय में स्त्रियों द्वारा प्राकृत भाषा में बोलना क्या उनके अपढ़ होने का सबूत है? पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। पांच, परंपरा के उन्हीं पक्षों का स्वीकार किया जाना चाहिए जो स्त्री पुरुष समानता को बढ़ाते हों, तर्क सहित उत्तर दीजिए। छह, तब की शिक्षा प्रणाली और अब की शिक्षा प्रणाली में क्या अंतर है, स्पष्ट करें। रचना और अभिव्यक्ति। सात, महावीर प्रसाद द्विवेदी का निबंध उनकी दूरगामी और खुली सोच का परिचायक है, कैसे? आठ, द्विवेदी जी की भाषा शैली पर एक अनुच्छेद लिखिए। भाषा अध्ययन। नौ, इन अनेकार्थी शब्दों को ऐसे वाक्यों में प्रयुक्त कीजिए उन जिनमें उनके एकाधिक अर्थ स्पष्ट हों। चाल, दल, पत्र, हरा, पर, फल, कुल। पाठ्येतर सक्रियता। अपनी दादी, नानी और मां से बातचीत कीजिए और Stri Shiksha संबंधी उस समय की स्थितियों का पता लगाइए और अपनी स्थितियों से तुलना करते हुए निबंध लिखिए। चाहें तो उसके साथ तस्वीरें भी चिपकाइए। लड़कियों की शिक्षा के प्रति परिवार और समाज में जागरूकता आए, इसके लिए आप क्या-क्या करेंगे? Stri Shiksha पर एक पोस्टर तैयार कीजिए। Stri Shiksha पर एक नुक्कड़ नाटक तैयार कर उसे प्रस्तुत कीजिए। शब्द संपदा। विद्यमान अर्थात उपस्थित, कुमार्गगामी अर्थात बुरी राह पर चलने वाले, सुमार्गगामी अर्थात अच्छी राह पर चलने वाले, अधार्मिक अर्थात धर्म से संबंध न रखने वाला, धर्म तत्व यानी धर्म का सार, दलीलें अर्थात तर्क, अनर्थ अर्थात बुरा अर्थहीन, अपढ़ों अर्थात अनपढ़ों, उपेक्षा यानी ध्यान न देना, प्राकृत एक प्राचीन भाषा, वेदांतवादिनी अर्थात वेदांत दर्शन पर बोलने वाली, दर्शक ग्रंथ यानी जानकारी देने वाली या दिखाने वाली पुस्तकें, तत्कालीन अर्थात उस समय का, तर्कशास्त्रज्ञता अर्थात तर्कशास्त्र को जानना, न्यायशीलता अर्थात न्याय के अनुसार आचरण करना, कुतर्क यानी अनुचित तर्क, खंडन अर्थात दूसरों के मत का युक्तिपूर्वक निराकरण, प्रगल्भ अर्थात प्रतिभावान, नामोल्लेख अर्थात नाम का उल्लेख करना, आदृत अर्थात आदर या सम्मान पाया, सम्मानित, विज्ञ अर्थात समझदार, विद्वान, ब्रह्मवादी यानी वेद पढ़ने पढ़ाने वाला, दुराचार यानी निंदनीय आचरण, सधर्मचारिणी अर्थात पत्नी, कालकूट अर्थात जहर, पीयूष अर्थात अमृत, दृष्टांत यानी उदाहरण, मिसाल, अल्पज्ञ अर्थात थोड़ा जानने वाला, प्राक्कालीन अर्थात पुरानी, व्यभिचार यानी पाप, विक्षिप्त यानी पागल, बात व्यथित अर्थात बातों से दुखी होने वाले, ग्रहग्रस्त अर्थात पाप ग्रह से प्रभावित, किंचित अर्थात थोड़ा, दुर्वाक्य यानी निंदा करने वाला वाक्य या बात, परित्यक्त अर्थात पूरे तौर पर छोड़ा हुआ, मिथ्यावाद यानी झूठी बात, कलंकारोपण अर्थात दोष मढ़ना, दोषी ठहराना, निर्भत्सना अर्थात तिरस्कार, निंदा, नीतिज्ञ यानी नीति जानने वाला, हरगिज यानी किसी हालत में, मुमानियत अर्थात रोक, मनाही, अभिज्ञता यानी जानकारी, ज्ञान, अपकार यानी अहित। यह भी जाने। भवभूति संस्कृत के प्रधान नाटककार हैं। इनके तीन प्रसिद्ध ग्रंथ वीर रचित, उत्तर रामचरित और मालती माधव हैं। भवभूति करुण रस के प्रमुख लेखक थे। विश्ववरा अत्रिगोत्र की स्त्री, ये ऋग्वेद के पांचवें मंडल अट्ठाईसवें सूक्त की एक में से छठी ऋक की ऋषि थीं। शीला कौंडिन्य मुनि की पत्नी का नाम। थेरी गाथा बौद्ध भिक्षुणियों की पद्य रचना इसमें संकलित है। अनुसुईया अत्रि मुनि की पत्नी और दक्ष प्रजापति की कन्या। गार्गी वैदिक समय की एक पंडिता ऋषि पुत्री। इनके पिता का नाम गर्ग मुनि था। मिथिला के जनकराज की सभा में इन्होंने पंडितों के सामने याज्ञवल्क्य के साथ वेदांत शास्त्र विषय पर शास्त्रार्थ किया था। गाथा सप्तशती प्राकृत भाषा का ग्रंथ जिसे हाल द्वारा रचित माना जाता है। कुमार पाल चरित्र एक ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसे बारहवीं शताब्दी के अंत में अज्ञात नामा कवि ने अनहल के राम राजा कुमारपाल के लिए लिखा था। इसमें ब्रह्मा से लेकर राजा कुमारपाल तक बौद्ध राजाओं की वंशावली का वर्णन है।
त्रिपिटक ग्रंथ। गौतम बुद्ध ने भिक्षु भिक्षुणियों को अपने सारे उपदेश मौखिक दिए थे। उन उपदेशों को उनके शिष्यों ने कंठस्थ कर लिया था और बाद में उन्हें त्रिपिटक के रूप में लेखबद्ध किया। वे तीन त्रिपिटक हैं, सुत या सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधर्म पिटक। शाक्य मुनि शाक्यवंशी होने के कारण गौतम बुद्ध को शाक्य मुनि भी कहा जाता है। नाट्यशास्त्र। भरत मुनि रचित काव्यशास्त्र संबंधी संस्कृत के इस ग्रंथ में मुख्यतः रूपक नाटक का शास्त्रीय विवेचन किया गया है। इसकी रचना 300 ईसा पूर्व मानी जाती है। कालिदास। संस्कृत के महान कवियों में कालिदास की गणना की जाती है। उन्होंने कुमार संभव रघुवंश महाकाव्य, ऋतुसंहार, मेघदूत खंडकाव्य, विक्रमोर्वशीय मालविकाग्निमित्र और अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक की रचना की। आज़ादी के आंदोलन से सक्रिय रूप से जुड़ी पंडिता रमाबाई ने स्त्रियों की शिक्षा और उनके शोषण के विरुद्ध जो आवाज़ उठाई, उसकी एक झलक यहाँ प्रस्तुत है। आप ऐसे अन्य लोगों के योगदान के बारे में पढ़िए और मित्रों से चर्चा कीजिए। पंडिता रमाबाई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पांचवा अधिवेशन अठारह सौ नवासी में मुंबई में आयोजित हुआ था। खचाखच भरे हॉल में देश भर के नेता एकत्रित हुए थे। एक सुंदर युवती अधिवेशन को संबोधित करने के लिए उठी। उसकी आँखों में तेज और उसके कांतिमय चेहरे पर प्रतिभा झलक रही थी। इसके पहले कांग्रेस अधिवेशनों में ऐसा दृश्य देखने में नहीं आया था। हॉल में लाउडस्पीकर न थे। पीछे बैठे हुए लोग उस युवती की आवाज़ नहीं सुन पा रहे थे। वे आगे की ओर बढ़ने लगे। यह देखकर युवती ने कहा, भाइयों, मुझे क्षमा कीजिए, मेरी आवाज़ आप तक नहीं पहुँच पा रही है, लेकिन इस पर मुझे आश्चर्य नहीं है। क्या आपने शताब्दियों तक कभी किसी महिला की आवाज़ सुनने की कोशिश की? क्या आपने उसे इतनी शक्ति प्रदान की कि वो अपनी आवाज़ को आप तक पहुँचने योग्य बना सके? प्रतिनिधियों के पास इन प्रश्नों के उत्तर न थे। इस साहसी युवती को अभी और बहुत कुछ कहना था। उसका नाम पंडिता रमाबाई था। उस दिन तक स्त्रियों ने कांग्रेस के अधिवेशनों में शायद ही कभी भाग लिया हो। पंडिता रमाबाई के प्रयास से अठारह सौ नवासी के उस अधिवेशन में नौ महिला प्रतिनिधि सम्मिलित हुई थीं। वे एक मूक प्रतिनिधि नहीं बन सकती थीं। विधवाओं को सिर मुंडवाए जाने की प्रथा के विरोध में रखे गए प्रस्ताव पर उन्होंने एक जोरदार भाषण दिया। आप पुरुष लोग ब्रिटिश संसद में प्रतिनिधित्व की मांग कर रहे हैं, जिससे कि आप भारतीय जनता की राय वहाँ पर अभिव्यक्त कर सकें। इस पंडाल में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए चीख चिल्ला रहे हैं, तब आप अपने परिवारों में वैसी ही स्वतंत्रता महिलाओं को क्यों नहीं देते?
आप किसी महिला को उसके विधवा होते ही कुरूप और दूसरों पर निर्भर होने के लिए क्यों विवश करते हैं? क्या कोई विधुर भी वैसा करता है? उसे अपनी इच्छा के अनुसार जीने की स्वतंत्रता है, तब स्त्रियों को वैसी स्वतंत्रता क्यों नहीं मिलती? निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि पंडिता रमाबाई ने भारत में नारी मुक्ति आंदोलन की नींव डाली। वे बचपन से ही अन्याय सहन नहीं कर पाती थीं। एक दिन उन्होंने नौ वर्ष की एक छोटी सी लड़की को उसके पति के शव के साथ भस्म किए जाने से बचाने की चेष्टा की। यदि स्त्री के लिए भस्म होकर सती बनना अनिवार्य है तो क्या पुरुष भी पत्नी की मृत्यु के बाद सता होते हैं? रौब पूर्वक पूछे गए इस प्रश्न का उस लड़की की मां के पास कोई उत्तर न था। उसने केवल इतना कहा कि ये पुरुषों की दुनिया है, कानून वे ही बनाते हैं, स्त्रियों को तो उनका पालन भर करना होता है। रमाबाई ने पलटकर पूछा, स्त्रियां ऐसे कानून को सहन क्यों करती हैं? मैं जब बड़ी हो जाऊंगी तो ऐसे कानूनों के विरुद्ध संघर्ष करूंगी। सचमुच उन्होंने पुरुषों द्वारा महिलाओं के प्रत्येक प्रकार के शोषण के विरुद्ध संघर्ष किया।